प्यारे विद्यार्थों तीन अगस्त का कक्षर साथ समाजी विज्ञान का आज ग्रहिकार लेके आचुके हैं अध्याय दो है हमारा स्वास्थ में सरकार तो चले सुरुआत करते हैं पहले प्रस्थी स्वास्थ क्या है तो चले इसका एंसर नोट करेंगे श्वास्ट करते हमारा बीमारियों और चोट से मुक्त रहना सभी को तनाव मुक्त और पशंद रहना स्वास्ट के लिए भिविन पहलू होते हैं दूसरा प्रश्ण नोट करेंगे बीमारी के लावा अन्य पहली कौन से होते हैं से स्वास्त पर प्रभाव पढ़ता है तो इसका उत्तर नोट करेंगे लोगों को भरपेट भूजन वशुद्ध पानी पीने की विवस्था ना मिलने से साथ ही प्रुदूशित बातावरण होंगे तो उनके श्वास्त पर प्रभाव पढ़ेगा इस तरह से दूसरा प्रश् नोट करेंगे चौता प्रश्ण है हमारे पास बेमारियों से बचा हुआ उनके उपचार हित लोगों के लिए क्या क्या स्वास्त सुविधाय होनी चाहिए तो इसका नोट करेंगे बेमारियों से बचाओ और इनके उपचार के लिए हमें उचित श्वास्त सेवा हैं चाहिए योग डांक्टरों तता अन्य विशेशग्यों की जरूरत पड़ेगी पाचवा प्रस्ट नोट करेंगे हाकिम सेख को इलाज है तो निजी अस्पताल में क्यों भरती होना पड़ा तो इसका एंसर रहेगा हाकिम सेख की तवियत खराब होने पर दिल्ली की सरकारी अस्पताल में ले गया गया परन्त भरती नहीं किया गया क्योंकि कोई बेड़ खाली नहीं था दूसरी अस्पताल में उनके इलाज की शुबदावम विशेशग्य नहीं थे इस गंभी रिस्ती में 14 घंटे में 8 सरकारी अस्पताल में ले जाया गया परन्त भरती नहीं हो सके तब बाद में श्वास्त और खराब होने पर नजी अस्पताल में भरती किया गया इस तरह से आज का ग्रेकारी श्रमाप्त होता है उम्मेद करता हूँ आपको वीडियो पर शंद आएगा अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिजीगा और अपने दोस्तों को जरूर सिर कर दिजीगा ताकि उनका भी फाइदा हो सके फिर मिलेंगे नहीं जानकारी के साथ क्रॉप करो और तुरंच वीडियो सलुशन पाओ फिर चाहे आपका सवाल फिजिक्स, केमेस्ट्री, मैच, बाइलोजी का हो सीबीएसी, यूपी, बिहार, मध्यप्रदेश या अन्ने स्टेट बोर्ट्स का हो यहां तक की कक्षा 6 से 12, आईटी जेई और नीट का सवालो सभी सवालो के वीडियो सलुशन बस 5 सेकेंड में आपको मिलेंगे डाउटनेट आप पर इसके साथ ही डाउटनेट पर चल रही है इंडिया की नंबर 1 वो भी इंग्लिश और हिंदी मीडियम में जहां पूरा कोर्स पढ़ाया जा रहा है तो आज ही जाकर इन कोर्स का हिस्सा बनिए और डाउटनेट आप इंस्टॉल कीजिए